नमस्ते फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे और खुश भी होंगे। विंटर जा रहा है, समर धीरे धीरे भी आ गया है। ये जो सीजन चेंज का टाइम है, हम जैसे हमारा हेल्थ का ख्याल रखते हैं, plants का भी ख्याल बहुत ज़रूरी होता है। इंडोर plants जो रखे हैं उसको भी थोड़ा हम केयर करना चाहिए। जो बाहर में भी रखे हैं आउटडोर plants, उसको भी थोड़ा देखभाल करना चाहिए, क्योंकि समर में इस तरह देखिए ज़्यादा तेज़ धूप में मैं रखी थी, ये पत्ता जल गया है और पानी सूख के ये पीला हो गया है। इस तरह कुछ होता है, जब ज़्यादा पानी दे दो तो भी ख़राब होता है, ज़्यादा तेज़ धूप में रखो तो भी ख़राब होता है। पर ये दो जो गमला अंदर में है, ये बहुत अच्छा ग्रीन कलर पत्ता है और बुशी है, हेल्दी पत्ता भी है, ये ठीक है। पर मैं ये जो छोटा सा एक कलश में रखी थी, मिट्टी का कलश में, उसको थोड़ा धूप में दे दी थी। ये क्या होता है, हम थोड़ा धूप में रखने की बजाय जब भूल जाते हैं, कुछ काम में बिजी हो जाते हैं, इस तरह का हालत होता है। तेज़ धूप के कारण पत्ता जल जाता है, जो सॉफ्ट सॉफ्ट नया पत्ता वो देखिए इस तरह का हाल हो जाता है। आ, क्या करें, घर का काम तो होता है, कुछ ना कुछ तो हम भूल जाते हैं और ये गलती तो हो जाते हैं। पर गलती हो गया है तो उसको भी हम ठीक करना चाहिए। जैसे हम गलती को सुधारते हैं उस तरह plants के बारे में भी इस तरह करना चाहिए। जो भूल हो गया है उसको केयर करके थोड़ा हमको सही कर लेना चाहिए। जो ख़राब हो गया है पत्ता उसको निकाल देना चाहिए और जो सही है अभी ठीक है। जो डस्ट लगे हैं पत्ता उसको भी साफ कर लेना चाहिए। इसी जुगाड़ में मैं अभी लगी हूँ। ये दो गमला मेरा ख़राब हो गया था, मिट्टी सूख गया था, एक में तेज़ धूप के कारण पत्ता ख़राब हो गया था। ये दो जो Money Plant का मैं लगाई हूँ, ये गमला नहीं है, पूजा में लगने वाला जो मिट्टी का हंडी एक था और मिट्टी का कलश, उसको मैं वाइट कलर दे के ये Money Plant लगाई थी। और इस तरह थोड़ा-थोड़ा मैं बीच-बीच में कटिंग करके उसी कटिंग को ही उसमें लगा दे रही थी ताकि वो थोड़ा बुशी हो जाए। आज भी जो एक्स्ट्रा ग्रोथ हो गया है उसको भी मैं कटिंग कर लूँगी और उसी में ही लगा लूँगी। जो ज़्यादा एक्स्ट्रा हो जाएगा वो मैं पानी में ग्रो कर लेती हूँ और किसी जगह में मैं लगा लेती हूँ। इसी तरह मेरा Money Plant जो है मैं अंदर में रखी हूँ और कुछ बाहर में सेमी शैडो एरिया में रखी हूँ, क्योंकि ये तेज़ धूप में ज़्यादा अच्छा नहीं रहता है।
घर में थोड़ा हल्की धूप जहाँ पे आ रहा है उसी जगह आप रख सकते हैं। मैं अभी जो केयर कर रही हूँ किचन में रखी हूँ ताकि मैं सिंक एरिया के पास अभी साफ़ सफाई कर लूँगी और कुछ दिन में किचन का जो खिड़की है उसी के पास रखूँगी। जब सेट हो जाएगा जो नया कटिंग लगाऊँगी और ये जो केयर करके रखने से थोड़ा छाँव में रह जाएगा, तेज़ धूप के कारण जो उसमें असर हुआ है उसका असर थोड़ा कम हो जाएगा। उसके बाद मैं बाहर को ले जाऊंगी ताकि वो सही से फिर से ग्रो करेगा। इसी तरह जैसे छोटे बच्चे होते हैं plants भी उसी तरह होता है। आ, सभी plants एक तरह केयर नहीं चाहते हैं। कोई प्लांट को ज़्यादा पानी नहीं चाहिए, कोई plants हर दिन पानी देना चाहिए। इसी तरह हमको थोड़ा-थोड़ा नॉलेज भी रखना चाहिए। जो plants लवर है, gardening करते हैं, वो जान पाते हैं। कुछ दिन जब plants के बारे में वो केयर कर लेते हैं, अपने आप मालूम पड़ जाता है किसी प्लांट को किस तरह हमको केयर करना चाहिए। और ये बातों ही बातों में मैं आप लोगों को बोल रही थी, जो एक्स्ट्रा ग्रोथ है उसको मैं कटिंग कर चुकी हूँ, सूखा पत्ता भी निकाल चुकी हूँ और जो खाली जगह है उसी कलश में मैं उसी जगह को भरने के लिए जो जो मुझे सही लग रहा है कटिंग उसी को मैं वहाँ पे लगा लूँगी ताकि वो खाली जगह थोड़ा भरा भरा लगे और बाद में ग्रोथ होके बुशी दिखे और हेल्दी पत्ता भी आ जाएगा। इसी तरह मैं जो थोड़ा थोड़ा मिट्टी है साइड में मैं खुदाई कर रही हूँ और थोड़ा हल्की हल्की हाथों में जो रूट आ गया है जो कटिंग में उसी को दबा देने से वो भी कुछ दिन बाद सेट हो जाएगा। और मैं यहाँ पे और कुछ कटिंग, छोटे-छोटे कटिंग करके जो जो खाली मुझे लग रहा है उसी जगह को मैं थोड़ा होल करके दबा दे रही हूँ ताकि वो अच्छे से अंदर को मिट्टी के अंदर चला जाए और फिर से रूट नया ग्रोथ हो जाएगा। और ये जो Money Plant का केयर और नया जो कटिंग लगाना, जो gardening कर रहे हैं पुराने हो गए हैं, plants के बारे में नॉलेज है, ये सब करना आसान है, पर जो नए gardening कर रहे हैं ये थोड़ा नॉलेज उनको चाहिए जो मैं आज कर रही थी। सोचा ये आप लोगों को शेयर कर लूँ। Money plant ऐसे ही ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होता है, सब बोलते हैं। पानी भी ज़्यादा नहीं चाहिए, ज़्यादा धूप नहीं चाहिए और जो गमला है वो वेल ड्रेनेज होना चाहिए। पानी ज़्यादा भर के मिट्टी में रह जाएगा तो रूट्स भी ख़राब हो जाते हैं, उसी बात का ध्यान रखना चाहिए। पत्तों के ऊपर डस्ट है तो उसको भी साफ कर लेना चाहिए। केयर की ज़रूरत नहीं बोलते हैं, पर ये छोटा मोटा केयर तो करना बहुत ज़रूरी होता है। ये केयर नहीं करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे, पानी सूख मिट्टी सूख गया पानी दे देंगे, ऐसे नहीं चलता है, क्योंकि जो पत्ता बीच बीच में सूख जाता है, ख़राब हो जाता है, रूट्स ज़्यादा ऊपर को जा, आ जाता है, उसको चेक करके हमको कटिंग करके फिर से जगह है, मिट्टी खाली है तो लगा लीजिए, नहीं तो पानी में ग्रो कर लीजिए और कुछ गमला नया जुगाड़ करके लगा सकते हैं। और इस तरह हमारा जो plants है हर साल हमारे साथ रहेगा और कुछ नया plants मल्टीप्लाई होके चलता ही रहता है। ये Money Plant आसानी से ग्रोथ होता है और हम ये जो छोटी मोटी नॉलेज है plants के बारे में, Money Plants को केयर करने के बारे में, उसको रखना चाहिए। इस तरह ये जो मिट्टी का हांडी मेरा था, आप लोगों को दिखा रही थी, सूख गया था पत्ता उसमें ज़्यादा, जो पत्ता मैं सूख गया था निकाल चुकी हूँ, ये खाली हो गया है मिट्टी। इस तरह मैं जो जो खाली है उसी जगह फिर से भर लूँगी ताकि ये भी अच्छे से भरा भरा हो जाएगा। अभी देखिए इस तरह मैं जो जो जगह कटिंग लगा के आप लोगों को दिखा रही हूँ, जो खाली था, मिट्टी खाली दिखाई दे रहा था, वो सब भर गया है। और जो कटिंग है वही कटिंग से ही फिर से नया Money plant का जो पत्ता है वो निकल जाएगा और कुछ दिन बाद ये फिर से हरा भरा हो जाएगा। ऐसे ही ये Money Plant हमारे गार्डन में और घर में जो अंदर में रखे हैं, नेचुरल ग्रीनरी प्रोवाइड करता है और बहुत सुंदर भी दिखता है। और ये Money Plant को गुड लक प्लांट भी बोलते हैं। आ, मेरे हिसाब से सभी प्लांट हमारे लिए गुड लक देते हैं, क्योंकि जो नेचर का ग्रीनरी होता है सभी plants में भरपूर मात्रा में है। हमारे बिजी शेड्यूल से कुछ ना कुछ टाइम निकाल के हम plants का केयर करना चाहिए। आज मैं आप लोगों को मेरा ये दो Money Plants का गमला केयर करके दिखाई हूँ, और भी कुछ मेरा Money Plants का गमला है, मैं आप लोगों को पहले कुछ ब्लॉग में दिखाई हूँ। ये Money Plant ऐसे ही ज़्यादा मेहनत वाला केयर नहीं चाहता है। छोटा सा भी कटिंग हो आप पानी में ग्रो कर सकते हैं। घर में कुछ भी जगह थोड़ा हल्की धूप आ रहा है उसी जगह आप पानी में कटिंग करके रख लो तो वो भी अच्छे से ग्रोथ करता है और सुंदर भी दिखता है। घर में आप ऐसे ही सजा के रख सकते हैं। इसलिए जो भी केयर मैं आप लोगों को आज दिखाई हूँ, आप लोगों को अच्छा लगा होगा। जो नए गार्डनिंग कर रहे हैं उनको भी कुछ टिप्स मिल गया होगा। इस तरह हम काम के बीच में भी Money Plants का केयर कर सकते हैं। जो भी plants हम रखे हैं उसको बीच बीच में थोड़ा चेक करके केयर कर लेना चाहिए। आप लोगों को दिखाई हूँ जो मेरा पत्ता ख़राब था कितना निकाल के साइड में रखी हूँ, कुछ कटिंग्स में उसी में लगा रही हूँ जो खाली जगह था, और जो बच गया है पानी में इस तरह रखी हूँ, उसमें भी रूट आ जाएगा अच्छे से और मैं और कुछ नया गमला जुगाड़ करके उसमें लगा लूँगी। नहीं तो कुछ पानी में भी ऐसे ही ग्रो कर लेती हूँ ताकि जो जगह मुझे अच्छा लगता है रखने से सुंदर दिखेगा उसी जगह में रख लेती हूँ। फ्रेंड्स, आज का वीडियो मेरा आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट भी कीजिए मुझे, और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।